फाइनली का जितने भी छात्रों ने UP scholarship के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है तो उनके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि सर मैंने तो फॉर्म को अप्लाई कर लिया है, लेकिन मेरा फाइनल स्टेटस कब से होगा? और गाइस जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आ रहे हैं कि सर आखिर में हमने अभी तक फॉर्म को अप्लाई नहीं किया है तो क्या मैं फॉर्म को अप्लाई कर सकता हूँ, या फिर UP scholarship की लास्ट डेट क्या होने वाली है, क्या आपकी लास्ट डेट बढ़ाई जाएगी या फिर आपका सेम डेट होने वाला है। तो गाइस आज के वीडियो में हम सब कंप्लीटली जानने वाले हैं कि ऐसे कौन से कैटेगरी के छात्र होने वाले हैं किनका UP scholarship का लास्ट डेट बढ़ाया जाने वाला है और किनका लास्ट डेट नहीं बढ़ने वाला है, जिनको फॉर्म को इंस्टेंटली अप्लाई कर लेना है। तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। ओके, अब भाई सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आप सब नौवीं दसवीं के छात्र हैं ना, तो आपका जो UP scholarship का फॉर्म अप्लाई करने का लास्ट डेट है वो आपका है फोर्टीन ऑफ जनवरी। ओके, अब गाइस अगर सेकेंड बात करते हैं, अगर आप सब ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र हैं, यूजी पीजी के छात्र हैं, जनरल OBC के छात्र हैं, तो इस केस में आपका UP scholarship का लास्ट डेट जो गाइस पड़ रहा है वो आपका है एटीन्थ ऑफ जनवरी, जो कि आप यहाँ पे साफ साफ लाइव प्रूफ देख पा रहे होंगे। अब गाइस यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन यहाँ पे ये आ रहा है कि आखिर में सर जो UP scholarship का फॉर्म का लास्ट डेट है एटीन्थ ऑफ जनवरी है, तो एटीन्थ ऑफ जनवरी में इतने हॉलीडे पड़ रहे हैं, तो क्या इसमें बच्चे फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे? तो गाइस इसकी तो पॉसिबिलिटी एकदम कम है। तो इसीलिए गाइस मैं आज की डेट में आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल से डी मैंने फ़ोन कॉल पे बात किया है और मैंने आपको पिछले वीडियो में लाइव प्रूफ रिकॉर्डिंग भी सुनाया था, ज़्यादा बच्चों ने उस वीडियो को देखा भी नहीं है। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको मैं आई बटन पे दे दूंगा, जहां से आप सब लाइव प्रूफ रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं कि आखिर में आपका जो UP scholarship का लास्ट डेट है वो कब तक बढ़ाया जाएगा। ओके गाइस, लेकिन गाइस हम मोस्टली बात कर लेते हैं कि आखिर में जो आपका UP scholarship का लास्ट डेट है एटीन ऑफ जनवरी है, तो क्या इसको बढ़ाया जाएगा? तो गाइस इसके लिए मैं हंड्रेड परसेंटेज श्योर हूँ कि आपका जो UP scholarship का लास्ट डेट है उसको हंड्रेड परसेंटेज बढ़ाया जाएगा। अब गाइस आपको पता होना चाहिए कि UP scholarship का जो जनरल OBC कैटेगरी के छात्र हैं, इनमें से अभी काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो टेक्निकल इशू की वजह से फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाए हैं, या फिर गाइस क्या होता है कि फॉर्म अप्लाई न करने का एक और रीज़न होता है कि आपका फेस्टिवल आपका फेस्टिवल पड़ रहा है, डीडब्ल्यू वाले काम कर नहीं पा रहे हैं। तो ऐसे में गाइस जिन छात्रों का, अगर आप सब नौवीं दसवीं के छात्र हैं ना, तो नौवीं दसवीं वाले क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए नौवीं दसवीं वाले यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ पहले, सबसे पहले लाइव प्रूफ यहाँ पे मान लीजिएगा इस आप सब अगर नौवीं दसवीं के छात्र हैं तो आपका जो आवेदन करने का लास्ट डेट यहाँ पे था दो जनवरी से बढ़कर फोर्टीन जनवरी कर दी गई थी। तो फाइनली आप सब ट्वेंटी टू जनवरी तक फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जो नया लेटेस्ट डेट आएगा गाइस ये ट्वेंटी टू ही आपका आने वाला है। अब गाइस हम सेकंड बात करते हैं ग्यारहवीं बारहवीं वाले के लिए या फिर यूजी पीजी के लिए, जनरल OBC वालों के लिए, तो आपका जो फॉर्म का अप्लाई करने का लास्ट डेट है ट्वेंटी आप जैन होने वाला है गाइस, आप टेंशन मत लेना, आपका लास्ट डेट एक्सटेंड होगा, आप सब इजीली फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन गाइस जो अब आपका इस बार जो आपका डेट बढ़ने वाला है ना, आप इसमें लापरवाही थोड़ी सी भी मत करना, अदरवाइज यहाँ पे आपका ही नुकसान होने वाला है, आप कुछ भी कर नहीं पाएंगे, क्योंकि अब इसके बाद आपका लास्ट डेट नहीं बढ़ेगा, क्योंकि आपका सत्यापन होगा और सत्यापन होने के बाद सभी बच्चों के खाते में धनराशि भेजी जाएगी। तो आप इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर ही काम करना है आपको। अब बात करते हैं SC ST वालों के लिए। अगर आप SC ST category के छात्र हैं गाइस, तो आपके पास इफरात टाइम बचा हुआ है, आप टेंशन मत लो, अब बस आप इजीली फॉर्म को अप्लाई कर लो। आपके लिए थर्टी वन आप जैन सॉरी थर्टी वन आप मार्च तक फॉर्म अप्लाई आप कर पाएंगे, आपका पोर्टल खुला ही रहेगा, तो आप टेंशन मत लेना। बस टेंशन क्या है, जनरल OBC वालों के लिए था, तो यहाँ पे उनके लिए भी खुशखबरी आ, आ ही चुकी है। तो गाइस आप क्या करना, बस फॉर्म को इंस्टेंटली अप्लाई करो, आपके पास अभी पर्याप्त समय बचा हुआ है। और जो आपका UP scholarship का लास्ट डेट एटीन ऑफ जनवरी, यहाँ पे आप देख पाएंगे नोटिस में ना, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन करने का यहाँ पे जो डेट आपका है एटीन ऑफ जनवरी है, मतलब कि आपका जो डेट है वो एक्सटेंड किया गया है। तो फाइनली अब आपको टेंशन नहीं लेना है, आपका आप अपने फॉर्म को ट्वेंटी एट ऑफ जनवरी तक फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। आपका जो लास्ट डेट है वो हंड्रेड परसेंटेज एक्सटेंड होगा, बढ़ाया जाएगा, तो आप टेंशन उतना मत ही लेना। ओके, अब गाइस हम सेकेंड बात करते हैं कि आखिर में आपको अपना फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है। हमारे पास मैक्सिमम ऐसे क्वेरीज आ रही है, सर मैंने अभी तक फॉर्म को अप्लाई ही नहीं कर पाया है, तो क्या मैं फॉर्म को अपना अप्लाई कर सकता हूं? तो गाइस सबसे पहले आपको फॉर्म को अप्लाई करने के लिए गूगल पे आकर सर्च कर लेना है C M help dot in. जैसे आप C M help dot in search करते हैं, आपके सामने C M help dot in की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, जहां पे आप सिंपल में यहाँ पे क्लिक करके होम पेज पे आएंगे। होम पेज पे आने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, आपको सिंपल में नीचे आना होगा। अब नीचे यहाँ पे आने के बाद गाइस यहाँ पे देखिए आप आएंगे ना, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है UP scholarship, यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म पे क्लिक करें और यहाँ से आप सब इजीली अपने फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप सब सफलतापूर्वक अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताई गई हैं और जस्ट आउट हम यहाँ पे नीचे आते भी हैं ना गाइस, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डायरेक्ट लिंक, जहाँ से आप चाहे फ्रेश के छात्र हैं, रिन्यूअल के छात्र हैं, प्री मैट्रिक के हैं, इंटरमीडिएट के हैं, यहाँ पे अपने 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 कैटेगरी का सिलेक्शन करें, यहाँ पे क्लिक करें और अपने फॉर्म को इजीली अप्लाई करें, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही गाइस, चैनल पे नए चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। यहाँ पे साइट प्रॉपरली वर्क कर रही है तो आप फॉर्म को अभी अप्लाई कर सकते हैं। तो बाय बाय, टेक केयर।